Hello, very good evening to all and welcome to Adda 24/7 once again CUET, right? हाँ जी, जल्दी से आ जाइए। Hello Sakshi, Ankita, UPSC lover, बाकी सब बच्चे कहाँ गए? घूमने फिरने गए हैं? इवनिंग हो गई है तो चलो घूम फिर आए, बहुत पढ़ लिए हैं आज मैम से। ऐसा कुछ सोच के बाहर निकल गए हैं क्या? मैंने बोला था ना कि अभी जी टी जे के जी के की क्लास होगी, फिर बच्चे भाग गए। Shivani, hello Shivani, Sakshi, okay thank you so much. अच्छा ठीक है। अतुल, इमरान, ठीक है, अच्छा आ गए, आ रहे हैं बच्चे धीरे धीरे से, ओके ओके ठीक है ठीक है। गौरव, प्रिया कुमारी, रोहित चौधरी, जल्दी आ जाओ भाई, जल्दी जल्दी से एक बार सेशन को शेयर कर दो और आपके कॉन्टैक्ट में जो जो भी हैं आपके फ्रेंड्स, उनको सभी को बोल दो कि जीके की क्लास स्टार्ट हो गई है, फटाफट से आ जाएं। Hello ma'am, good evening. UPSC lover, good evening. Priya Shah, good evening. Gaurav, Nitin, Priya Kumari. लो जी, एक और क्लास बढ़ गई आप लोगों के लिए जीके की, पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री की। अच्छा, जीके में ऐसा कोई पर्टिकुलर नहीं है कि, क्योंकि देखो पॉलिटी और हिस्ट्री का जो मॉडर्न एरा देखोगे आप तो पॉलिटी और हिस्ट्री, इंडियन पॉलिटिक्स और आप देखोगे मॉडर्न हिस्ट्री, ठीक है, मॉडर्न इंडिया की हिस्ट्री देखोगे तो सिमिलर सी है, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना कि ये पॉलिटी की है या हिस्ट्री की है, बस हमें ये कंटेंट पर ध्यान देना है कि चाहे क्वेश्चन कहीं से भी है, हिस्ट्री से या पॉलिटी से है, बस हमें क्वेश्चन को पढ़ना है, उसका आंसर देना है। अब जीटी में ये तो नहीं पूछा जाएगा कि पॉलिटिकल साइंस है तो उसी से होना चाहिए, क्योंकि मॉडर्न इंडिया भी इससे रिलेट कर रही है, ठीक है। क्लियर है बच्चे? जानवी मैम की क्लास भी चल रही है, हाँ तो कोई बात नहीं, कुछ बच्चे इधर ले लीजिए, तो हम स्टार्ट करते हैं क्लास, ठीक है। ओके ओके ओके, ठीक है ठीक है। सभी क्लास को लाइक और शेयर कर दो। अतुल कुमार का जवाब आता है, फास्ट करो, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। Thank you Atul. चलो स्टार्ट करें फिर, स्टार्ट करें। चलो जल्दी से मुझे थम्सअप शो कर दो, जल्दी जल्दी से, जल्दी से थम्सअप शो कर दो जल्दी, स्टार्ट करते हैं फिर।
Very good evening Ayushi, Rohit, GK mock PDF. Ma'am दोबारा एक्सप्लेन करना प्लीज़। क्या बच्चे, क्या एक्सप्लेन करना है? मैं ये कह रही थी कि इंडिया का, इंडिया की जो मॉडर्न हिस्ट्री है वो भी और इंडियन पॉलिटिक्स भी दोनों सिमिलर सी हैं, ठीक है, सिमिलर हैं दोनों। तो ये कंफ्यूज मत होना कि ये पॉलिटी की है हिस्ट्री की है, बस आपको फोकस करना है क्वेश्चन पर, क्योंकि दोनों के क्वेश्चन जो है वो थोड़े से मिक्स से भी सिमिलर से लगेंगे आपको। क्लियर है? ठीक है, चलिए भाई तो चलते हैं और बढ़ते हैं अपनी क्लास की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, बहुत मज़ा आना, देखो जीके में मुझे तो बहुत मज़ा आता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। यू आर नॉट टायर्ड बच्चे, टायर्ड तो हूँ लेकिन आपकी Preparation को देखकर अगर मैंने, अगर हम लोगों ने आपका साथ छोड़ दिया तो फिर आप लोग और ज़्यादा टायर्ड हो जाएंगे, ठीक है। सुबह से शाम तक लगे रहते हैं बस किसी तरह से बच्चों का एग्ज़ाम सही हो जाए, ठीक है। थक तो गए हैं लेकिन क्या करें, आपके सेशंस लेने जब आते हैं तो थकान सारी दूर हो जाती है, है ना। इतने प्यारे प्यारे से कमेंट देखकर सब थकान दूर हो जाती है और सही पूछो तो मज़ा भी आता है, है ना। टॉपिक वाइज बच्चे जीके में कोई टॉपिक नहीं होता पर्टिकुलर। चलिए क्वेश्चन का आंसर दीजिए। चॉय गोंगते का आंसर आता है फर्स्ट का ए, पुणे जेल में। हम्म तो अखंड प्रदीप का जवाब आता है ma'am topic wise theory for GK, UPSC lover, मेरा खुद मेरी खुद तबीयत खराब है बट मैम की क्लास अभी नहीं छोड़ सकते हैं। हाँ जल्दी कर देंगे, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, ज़्यादा नहीं है, ठीक है, जल्दी जल्दी से कर देंगे बस। मैम प्लीज़ बिजनेस स्टडी की क्लास का टाइम बता दीजिए। बच्चे आ, सात बजे होता है उनका टाइमिंग ना, सात बजे होता है, ठीक है। चलो हाँ स्टार्ट तो कर दिया मैंने। देखो क्या है स्वराज, हाँ ये दूसरी लैंग्वेज मतलब दूसरी भाषा में लिखा है और ये वर्डिंग्स भी वही थी, ठीक है। क्या है स्वराज हा मा जन्म सिद्धा अधिकार आहे एनी तो माई दैट इज मिलाविंच, राइट। तो the the these word Swaraj was first of all used by Bal Gangadhar Tilak. तो उन्होंने क्या बोला था, बंगाली में बोला था बाल गंगाधर तिलक या मराठी में बोला था, तो किसी लैंग्वेज में बोला था Tilak. Where did the where where did he made the above declaration in the Marathi, right. तो बंगाली में नहीं मराठी में बोला था, ठीक है। तो थकान तो एक बहाना है, हमें तो बिना आ, पंख के आसमान में जाना है। वाह, very good very good very good for your help. Okay Ajay, ठीक है। फर्स्ट का आंसर दीजिए बच्चे, फर्स्ट का आंसर दीजिए। तो ये बाल गंगाधर तिलक ने पहली बार ये वर्डिंग्स कहाँ पर की थी, ठीक है, कहाँ पर यूज करी थी या कहाँ पर बोली थी? In Pune jail, in Yerwada jail, in court या फिर मंडले जेल में। क्या हो जाएगा आंसर? पुणे जेल में। Thank you so much for your for your help, thank you so much, thank you so much for your appreciation. A D A D. अच्छा जी, अतुल का जवाब आता है ए, गौरव का जवाब आता है ए, ठीक है। मैम आज हिंदी का क्लास भी नहीं चलेगा क्या? चलेगी बच्चे हिंदी क्लास, देखते हैं कब टाइम होता है, एक बार जाकर चेक कर लिया करो कम्युनिटी पर जाकर। ए ठीक है, ए ए पुणे जेल में कहा था। सो थोड़ा सा थोड़ा सा ध्यान दो, थोड़ा सा ध्यान दो, अपने आप समझ में आ जाएगा, जरा ध्यान दो जरा। पब्लिकली बोला गया था, बताओ जरा आंसर क्या हो जाएगा? A is the right answer, Pandit Chandra का जवाब आता है ए ए ए ए, ठीक है। मैम मैंने जीटी नहीं लिया है। अच्छा जी, तो कोई बात नहीं, वैसे पढ़ लो, कहीं तो जीटी काम आएगी, ठीक है। आंसर क्या है? A. For this wonderful session and for your love, Yashika Agarwal. Thanks for appreciation बच्चे। डी, डी क्यों बोल रहे हो बच्चे, डी क्यों बोल रहे हो? Bal Gangadhar Tilak in court, very good very good, ये यूपीएससी ने सही जवाब दिया है। और मैं इसको यही बोल रही थी, अगर तुम मेरे बोलने से समझ जाते कि मैम क्या बोलना चाहती है तो वहीं से आंसर पकड़ लेते। बच्चे ये कोर्ट में बोला था, सबके सामने बोला था, जज के सामने बोला था। तो देखो इतना इतना जो उन्होंने अपनी ब्रेवरी दिखाई, इतना अपना कहते हैं ना कि अपना साहस दिखाया, तो यहाँ पर था कि ये वर्डिंग्स जो थी मराठी में बाल गंगाधर तिलक ने कोर्ट में कही थी, ठीक है। तो फर्स्ट का आंसर सी हो जाएगा। थैंक यू, वेरी गुड बच्चे, यूपीएससी लवर मोहम्मद जिशान। चलिए, go back to Vedas, right, वेदों की ओर लौटो। ये तो बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। वेदों की ओर लौटो का कंसेप्ट किसने दिया था? तो वेदों की ओर लौटो ये वर्डिंग्स किसकी थी? स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण परमहंस या फिर नन ऑफ अबव। क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो सही दे दोगे। फिर से रोना धोना चल गया भाई, नेहा ने स्टार्ट कर दिया है सैड मोमेंट की, ठीक है। चलिए क्या हो जाएगा आंसर?
बी बिल्कुल सही बात है। तो स्वामी दयानंद बहुत ही इजी क्वेश्चन है और बहुत बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं इन दोनों में, मैं भी कंफ्यूज होती थी। तो दयानंद सरस्वती और स्वामी विवेकानंद दोनों ने ही मतलब आ, मतलब दोनों में कंफ्यूजन होती थी, ठीक है। तो बी स्वामी दयानंद सरस्वती, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है। तो Swami Dayanand Saraswati is the correct answer, बिल्कुल सही है, गुड बच्चे। चलिए, who among the following launch the home rule movement in 1916? ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है। 1916, 1916 की बात हो रही है, 1916 की बात हो रही है। Who among the following launched home rule league movement in, तो ये मूवमेंट आंदोलन चलाया था, होम रूल आंदोलन 1916 ईस्वी में किसने चलाया था वो बताना है, ठीक है। थर्ड का आंसर बताएंगे, थर्ड का आंसर बताएंगे जल्दी से। Miss you look pretty today. अच्छा, आज टायर्डनेस हो रही है बहुत ज़्यादा, बैक टू बैक सेशन हो रहे हैं और थकान नहीं लग रही है क्या आपको? डी, डी तो क्या हो जाएगा answer? Annie Besant is the correct answer, बिल्कुल सही, Annie Besant is the correct answer, very good बच्चे। Dayanand Saraswati was the teacher of Vivekananda, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है। तो डी श्योर, बिल्कुल सही है, तो डी हमने भी श्योर कर दिया, ठीक है। तो क्या आंसर हो जाएगा? D is the correct answer. चलिए, at which among the following places Hindu Mela was started in 1867 by Nag नहीं नबा गोपाल, नवगोपाल मित्र, नवगोपाल मित्र, ठीक है। Annie Besant is the correct answer. Next करो, नेक्स्ट करो। It's alone Mohammad Annie Besant, ठीक है। मोहम्मद जिशान, ठीक है। गरिमा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ो बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गुड बच्चे, बहुत बढ़िया। D is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ो, नेक्स्ट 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 क्वेश्चन का नंबर जरूर टाइप करो, पता नहीं चलता कौन सा आंसर दिया है आपने, कौन सा आंसर दिया है। At which among the following places Hindu Mela was started in 18, बच्चे देखो हर क्वेश्चन के साथ में दूसरी इंफॉर्मेशन पर भी ध्यान देना है। तो 1867 में, ठीक है, 1867 में कहां पर ये कह रहा है in which one of the following places Hindu Mela, Hindu Mela कहां स्टार्ट किया गया था, कहां से शुरुआत की गई थी हिंदू मेला की, कब की गई थी, ये तो हो जाएगा 1867 में, ठीक है। किसने की थी, ये हो जाएगा नवगोपाल मित्रा ने, ठीक है। कहाँ हुई थी, कलकत्ता, दिल्ली, इलाहाबाद या वाराणसी, जल्दी बताइए। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अरे तुम्हारी तो जीके भी बहुत बढ़िया है, गुड बच्चे। मैं तो सोच रही थी मेरे डफर बच्चे हैं, जीके वीके इनको कुछ आती नहीं होगी, लेकिन आपने मुझे गलत साबित कर दिया और मेरी आर्मी अब जीके के लिए भी तैयार है। गुड बच्चे, नाइस टू सी कि आपने बहुत अच्छे से आंसर दिया है। Calcutta is the right answer. Clear, Calcutta, हाँ बिल्कुल सही है, ठीक है। चलो भाई माइंड मत करना अगर मैंने तुम्हें नालायक बोला हो तो, ठीक है, वैसे लायक हो बहुत। हर टीचर बोलती है ना अपने स्टूडेंट को, नालायक हो तुम, काम नहीं करते हो तुम, ये नहीं करते हो, वो नहीं करते हो, तुम्हारे बस की कुछ नहीं है, है ना, कुछ ऐसा ऐसा सा। मैम हिंदी में नहीं लाए आप, बच्चे जल्दबाजी में बनाई थी ना, तो चलिए जल्दी कीजिए, जल्दी जल्दी में इतना ही बन पाया, कल से मैं हिंदी में ले आऊँगी। बताइए।
आई वाज राइट, ठीक है, बताइए बताइए, नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिए। Good evening Mahesh Mishra, Neha ma'am admit card कब तक आएंगे? बच्चे दो तीन दिन में आ जाएंगे। गुजरात क्या कह रहा है? आ, बलवंत राय मेहता, बलवंत राय मेहता अ पायनियर, ठीक है, pioneer of a Panchayati Raj. Pioneer का मतलब होता है उसका एक तरह का लीडर, ठीक है, सारथी। वैसे तो इसका हिंदी में लिटरल मीनिंग होता है सारथी, पायनियर मतलब दिग्गज। Panchayati Raj and the distinguished freedom fighter, ठीक है, was the chief minister of which state? क्या हो जाएगा आंसर? मैम डेट पोस्टपोन होगी क्या? नहीं बच्चे, पोस्टपोन होगा तो अब ख्याल ही छोड़ दो, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा? Gujarat is the correct answer of this question, Gujarat. तो ये इनका जो रिलेशन था, Balwant Rai Mehta is the pioneer of Panchayati Raj, तो ये पंचायती राज को लागू करने वाले या इसको इंट्रोड्यूस करने वाले इसके एक जनक माने जाते हैं। तो ये कहाँ से थे बच्चे? ये गुजरात से, ठीक है। And a distinguished free freedom fighter, ये एक फ्रीडम फाइटर भी थे। कौन? Balwant Rai Mehta was the chief minister of which state? ये चीफ मिनिस्टर थे कौन से स्टेट के? गुजरात के, ठीक है, good. Bring out the wrong statement, आपको बतानी है गलत स्टेटमेंट, ठीक है, गलत स्टेटमेंट बतानी है और इसका आंसर बताना है। मैम ये क्लास अब से डेली होगी क्या? फर्स्ट क्लास है ना? हाँ बिल्कुल, ये जीटी के लिए है ना? हाँ बिल्कुल, ये फर्स्ट क्लास है, रोज हुआ करेगी और ये जीटी के लिए है, ठीक है। चलिए मैम, विदाउट जनरल टेस्ट के पॉलिटिकल साइंस का साइंस दे सकते हैं क्या? मेरे कॉम्बिनेशन पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री और फिजिकल। हाँ बच्चे बिल्कुल दे सकते हो, बिल्कुल बिल्कुल, जो आपने फॉर्म में फिल किया है उसी के अकॉर्डिंग आपको एग्जाम देना है। Bring out the wrong statement, बताइए क्या हो जाएगा? क्वेश्चन का नंबर जरूर टाइप करेंगे। Question number six, question number six, देखो लियो टोल्स्टॉय, ठीक है, was one of the people who influence the Gandhi ji very much, ठीक है, लियो टोल्स्टॉय बिल्कुल सही है। Religious and social reforms contributed a lot of develop developed uh, nationalism in India. Religion and social social reforms contributed a lot of development nationalism in India. The main purpose of the Cripps mission was to form the Constitution Assembly. तो क्या आंसर हो जाएगा? डी, सिक्स का ए, रॉन्ग स्टेटमेंट। ये डी वाले बच्चे कह रहे हैं मैडम सारी रॉन्ग है। बच्चे रॉन्ग बतानी है, रॉन्ग बतानी है, रॉन्ग बतानी है।
सिक्स का कुछ बच्चे ए दे रहे हैं, कुछ बच्चे बी भी बता रहे हैं, कुछ बच्चे सी भी बता रहे हैं, कुछ डी भी बता रहे हैं। मैम डोमेन के लिए भी क्लासेस हैं। हाँ बच्चे, ये जहाँ पर ऑल आर करेक्ट, तो ऑल आर करेक्ट तो है, ऑल आर करेक्ट सिक्स का, ठीक है। रॉन्ग स्टेटमेंट बतानी है इसमें। मैम अगर हमें डोमेन पॉलिटिकल साइंस है तो साइंस में जी की जी के पढ़ना पड़ेगा। बच्चे जीटी तो कॉमन है ना, सबका कॉमन है। Religious and social reforms contributed a lot of lot a lot to development nationalism in India. इससे नेशनलिज्म इंडिया आया था ना, इंडिया में नेशनलिज्म आया था इससे। हम्म तो करेक्ट, इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट ढूंढनी थी बच्चे। ये क्या कह रहा है, रिलीजियस एंड द टॉलस्टॉय क्या थे, ये गांधी जी के बहुत ज़्यादा, who influence the Gandhi ji very much, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, ये कह रहा है religious religious and the social reform contributed. तो बच्चे ये जो सोशल रिफॉर्म्स हुए थे, कहाँ पर सोशल रिफॉर्म्स जो हुए थे, जैसे सती सिस्टम था या चाइल्ड मैरिज था या विडो री मैरिज था, तो इस तरह के जो रिलीजियस और सोशल रिफॉर्म्स हुए थे contributed a lot of development nationalism nationalism in India. तो इससे लोगों के अंदर नेशनलिज्म, देशभक्ति की भावना आई थी, ठीक है। मैम जीटी नोट, हाँ ठीक है, not mandatory in the sum of university. हाँ तो ये बच्चे यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। पॉलिटी की क्लास कल होगी ना। The main the main purpose of the Cripps mission was form to constituent assembly. तो इसका मकसद क्या था कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली को स्टार्ट करना, इसका मेन पर्पस ये था। The main purpose of the Cripps mission was to form constitution assembly. Good evening, good evening, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही, तो आंसर क्या हो जाएगा, C. Correct statement, incorrect statement ढूंढनी थी। चलिए, which which of the following administer administers Jawaharlal Nehru uh, award the Antrim uh, International Understanding Institute by the Government of India? तो which one of the following administers Jawaharlal Nehru, तो इनमें से कौन से एडमिनिस्टर्स, ठीक है, जवाहर प्रशासन प्रणाली, Jawaharlal Nehru award for the national international understanding institute by the government of India. तो इनको एक तरह का अवार्ड दिया गया था इसके चलते। C, but I am not sure. हाँ बच्चे सी होगा, सी होगा, यूपीएससी लवर सी होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट करिए।
सेवेंथ का आंसर बताना है। Indian Council of the Social Science Research. बच्चे देखो जीके है, ठीक है, जीके है, इसमें दिमाग के घोड़े तो तुम्हें दौड़ाने पड़ेंगे, बहुत दिमाग लगाना पड़ेगा। अभी तक हम हिस्ट्री और पॉलिटी जो हमें बिल्कुल रटी हुई थी, बिल्कुल फिंगर टिप्स पे हो गई थी, तो ये जीके में थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा, तो थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो फटाफट से इसका आंसर देंगे, क्वेश्चन को पढ़ेंगे और इसका आंसर देंगे। इंडियन काउंसिल सोशल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी फटाफट बताइए, जल्दी आंसर क्या हो जाएगा। हिस्ट्री डिलीट चैप्टर कंप्लीट नहीं है और little bit English, so should I do first. Okay हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर, तो आप जो एरिया वीक है ना बच्चे, आप उस पर फोकस कीजिए, ठीक है। अगर ये पार्ट आपका अच्छा है, आप इसमें बहुत अच्छा कर रहे हैं, तो पहले उसको कीजिए, ठीक है। बी कह रहे हो, Indian Council for Culture Relations, Jawaharlal Nehru University. Which one of the following administration administrators administers Jawaharlal Nehru award for the international understanding, right. तो उनको अवार्ड दिया गया इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग के लिए, institute institute by the government of India. Indian Council of Social Science Research, Indian Council of the Culture Relation, Jawaharlal Nehru University, या फिर Council of the Scientific and the Industrial Research. क्या हो जाएगा आंसर? बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? आंसर क्या हो जाएगा? सी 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 सी, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। हिस्ट्री एंड पॉलिटी की क्लास नहीं हुई थी क्या? दोनों की हुई थी, कौन कह रहा है कि नहीं हुई थी? दोनों हुई थी। ये बच्चे बेचारे इतनी देर से मैम को झेल रहे हैं, हिस्ट्री भी ली उन्होंने, पॉलिटिकल साइंस की भी ली, अब जीके की भी ले रहे हैं। आपको टाइम पता है ना बच्चे? देखो 1:30 हिस्ट्री, 3:30 पॉलिटी, ठीक है, और आपका 5:30, 5:30 हो गया जीके, ठीक है, 5:30 हो गया जीके। चलिए बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन चलें अब। अच्छा ये क्या था, एट्थ क्वेश्चन देखो जरा। Which among the following does not correctly denotes the headquarter of the Indian Army Operation Commander? तो ईस्टर्न कमांड ऑफ कलकत्ता, ठीक है, इनमें से कौन सा डिपार्टमेंट जो है वो अनमैच्ड है? बस ईस्टर्न कमांड कोलकाता, तो कोलकाता में इसकी ईस्टर्न कमांड थी आर्मी की, ठीक है। वेस्टर्न कमांड ये आपका हो गया आ, चं, आ, चंदी चंडी मंदिर। नॉर्थ कमांड हो गया आपका उधमपुर, और सदर्न कमांड होगी आपकी चेन्नई। तो आपको बताना है which among the following does not correctly denotes the headquarter of the Indian Army's operation command.
तो एट्थ का क्या हो जाएगा? एट्थ का आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर बच्चे दे रहे हैं कि एट्थ भी है। हाँ, अब कुछ सोचने पे हो रहे हो ना, दिमाग की बत्ती जलानी पड़ रही है अब आपको, ठीक है। पहले तो लाइट ऑन रहती थी आपकी हमेशा, तो फटाफट से आंसर कर रहे थे। ये जीके है तो थोड़ी सी उलझन पैदा होगी आपके लिए यहाँ पर, ठीक है। याशिका का जवाब आता है क्वेश्चन नंबर एट का आंसर ए होगा, बी लग रहा है। जिशीन का जवाब आ रहा है कि मैडम इसका आंसर बी लग रहा है, ठीक है। चॉय गोंगते, ये political science के लिए है या जीके के लिए? जीके के लिए है बच्चे। ये क्या लिखा है ऊपर देख लिया करो ना एक बार, ऊपर स्लाइड पर देख लिया करो, ऊपर मेंशन होगा। मैम आपसे पढ़ना अच्छा लगता है, बोझ नहीं। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है, मे बी, ठीक है। Anish ma'am I know English language very well but language is Hindi, can you also teach in Hindi? बिल्कुल बच्चे, कल इसका मैं हिंदी में ले आऊँगी, ठीक है, बाइलिंगुअल लेकर आऊँगी कभी कल। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी डी। अनीश का जवाब आता है सदर्न कमांड चेन्नई। तो which among the following does not correctly denotes the headquarter of Indian, does not correctly, does not correctly. तो बच्चे इसका आंसर हो जाएगा नॉट का southern command of southern command Chennai. तो ये इसका गलत आंसर है। इसका क्या हो जाएगा? वो होगा आपका कर्नाटका, ठीक है। चलिए, who among the following is known to oppose a age of consent bill? D होगा, हाँ एट्थ का डी है बच्चे, डी है। मैम आप सबका रिप्लाई देती हो, मज़ा आता है आपकी क्लास में, आई ऑनेस्टली से। अच्छा ठीक है जी, चलो चलो बताइए। Who among the following is known to oppose, who among the following is known to oppose a age of consent bill, right? तो Behramji Malabari, Bal Gangadhar Tilak, Mahatma Gandhi, Bipin Chandrapal. Known as, known to oppose the age of consent bill, right? क्या हो जाएगा? डी से दिमाग लगाओ। इस सलोन का जवाब आता है डी से दिमाग लगाओ, बिल्कुल सही बात है, डी से दिमाग लगाओ भाई अपना अपना जल्दी जल्दी से। मॉर्निंग क्लास बहुत ही अच्छी थी, आ, मैं कभी भूल नहीं सकता। ओके ठीक है रवि कुमार जी, ठीक है ठीक है, thank you so much Ravi. Ma'am you are so sweet, thank you जी। जल्दी से फटाफट से नाइन्थ का आंसर बताइए, नाइन्थ का आंसर बताइए। बाल गंगाधर तिलक, नाइन्थ का answer, you all are correct, that is correct answer is Bal Gangadhar Tilak. Clear? चलिए, Forward to next question, that is one of the prime one of our prime minister Mr. I K Gujral had propounded a doctrine in early uh, 90s which has come to known as Gujral doctrine. Which among the following statement gives a economic essence, right? तो एसेंस क्या होता है बच्चे? एसेंस होता है एक तरह का निचोड़। पूरे आप पूरा चैप्टर पढ़ते हो ना, फिर उसकी समरी पढ़ते हो, तो इतना लेंथी चैप्टर होता है और टीचर ने उसको उसको समराइज कर दिया, तो पूरी कहानी बड़े थोड़े से शब्दों में आपको बता दी, उसको कहा जाता है एसेंस, ठीक है, ऑफ गुजरात गुजराल डॉक्ट्राइन। तो गुजराल ने जो डॉक्ट्राइन, उनकी जो नीतियाँ थी वो बहुत ही उसको एक्सप्लोर किया गया था, उसको छोटे में उसको समराइज कर दिया गया था। I need a life line भाई, ये लाइफ लाइन बाद में कर लेना, पहले आप इस पे क्वेश्चन पर ध्यान दे दो जरा, ये लाइफ लाइन को बाद में सर्च कर लेना। चलिए, can you please tell my name? Okay, Shan ji Jain ma'am, GK कितने करा, जीटी का क्या? मैम थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए ताकि याद रह जाए, हमें बिल्कुल नहीं पढ़ा पॉलिटी और हिस्ट्री, काफ़ी टाइम से हमारे सब्जेक्ट नहीं है ये। अच्छा अच्छा ठीक है, चलो बताओ, ये जो आई के गुजराल ने बच्चे क्या दी थी, आई के गुजराल की एक पूरी की पूरी डॉक्ट्राइन, मतलब पूरी की पूरी उन्होंने एक थ्योरी दी थी, तो उस थ्योरी को किस नाम से और जाना जाता है, तो इसमें से बताना है। Gives the economic statement, which one of the following statement gives an economic essence. तो उस इकोनॉमिकल यानी कि अर्थव्यवस्था के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर सोचो आप, तो आई के गुजराल की जो पॉलिसी थी, राइट, तो उसके बारे में एक समराइज करना है उसको, ठीक है, उसकी समरी बतानी है। India view that South Asian region as one of the economic entity and the emphasize on the multilateral trade concession. दूसरा कहता है India offered a create a South Asia free trade region with the with this doctrine. Third कहता है India offered a sign free trade agreement with the with its smaller. देखो अब यहाँ पर आपको कौन सी ट्रिक फॉलो करनी है, वो एलिमिनेशन वाली, ठीक है, तो आपको करना है यहाँ पर एलिमिनेट करते जाइए। देखिए India view that South Asian region as one of the economic entity and the emphasis on the mutuality trade concession, right. तो दोनों की समझ के तौर पर ही हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। ये आई के गुजराल ने एक ऐसी पॉलिसी दी थी जिससे कि हमारी कंट्री की अर्थव्यवस्था जो है, इकोनॉमिकल ग्रोथ जो है वो बढ़े, ठीक है। तो ये आई के गुजराल की पॉलिसी थी। दूसरा क्या कहता है, India offered a create South Asia free trade region with this doctrine. तो इस नीति के थ्रू उसको क्या करना था, फ्री ट्रेड रीजन में उसको काउंट करना था कि मुक्त व्यापार हो जाए, कि किसी तरह की व्यापार में, ट्रेडिंग में किसी तरह के बैरियर्स ना लगे, रिस्ट्रिक्शंस ना लगे, फ्री ट्रेड होकर वो क्वेश्चन किया जाए। How are you ma'am? I am fine बच्चे, मंजोत, ठीक है। सम इज कॉपी।
Someone is copy from here. अच्छा ठीक है, ओके ओके। नाइन्थ का आंसर क्या हो जाएगा? D. India offered a sign free trade. अब यहाँ पर it's smaller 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 neighbourhood, तो यहाँ पर क्या कह रहा है, सिर्फ छोटी कंट्री के लिए ही था ये बच्चे। जब जब उन्होंने पॉलिसी ही लागू कर दी तो इसमें छोटी बड़ी कंट्री क्या होंगी, तो सभी को पार्टिसिपेट करने का मौका दिया जाएगा। India offered a unilateral concession as the benefit to the, to all the its neighbors without the expecting them to make the reciprocal gestures to the India. Reciprocal क्या होता है, मैथ में पढ़ा होगा ना आपने, रेसिप्रोकल क्या होता है? रेसिप्रोकल प्रोकल होता है ऑपोजिट, uh, ठीक है। तो इंडिया ने कभी इसको एक्सपेक्ट नहीं किया था कि सामने से अगर वो किसी हेल्प करे तो वापस रिवॉर्ड भी उसकी तरफ से ये सोचा जाएगा, इंडिया ने अगर हेल्प की है तो सामने वाला भी उसकी हेल्प करेगा। तो कौन सी स्टेटमेंट आपको बतानी है इसमें सही है, ठीक है। चलिए चलिए बताइए। अब यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर जहाँ दिमाग लगाने की बारी आई ना, वहां पर तो सारे बिल्कुल चुप बैठ गए हैं, ठीक है। I am giving blind hit this, बिल्कुल बिल्कुल सही है, ऑपोजिट, हाँ ठीक है। चलिए मैम, टोटल क्वेश्चन कितना रहेगा domain subject प्लस जीटी में? वन फिफ्टी के, वो फिफ्टी domain subject के फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे, ठीक है ठीक है दिशान, सेंड कर देंगे। टेंथ का आंसर क्या हो जाएगा? B is the correct answer, ठीक है। तो टेंथ का आंसर क्या हो जाएगा? B. Who among the following is the best known for the defending three Indian National Army soldiers accused of the treason during the World War Second? Asif Ali, Bhula Bhai Desai, Subhash Chandra Bose या फिर C Rajagopalachari. Fifty fifty line. Ma'am I am confuse. GK में कंफ्यूजन तो होगी बच्चे, जीके में कंफ्यूजन तो होगी, और जीके का कोई पर्टिकुलर एरिया नहीं होता है कि कहाँ से जीके पढ़ाई जाए। जीके अपने आप में ही एक अम्ब्रेला टर्म है, बहुत वास्ट है जीके, कहीं से भी कुछ भी आ सकता है, ठीक है। तो स्पेशली यहाँ पर हिस्ट्री और पॉलिटिकल की आपकी जीके बताई जा रही है। मैम ये कैसे क्वेश्चन है, कुछ समझ नहीं आ रहा। समझ आएगा नहीं, जीके के क्वेश्चन है बच्चे, ये जीके के क्वेश्चन है। बताइए बताइए आंसर बताइए। सुभाष चंद्र बोस, इलेवेंथ का आंसर सी, बिल्कुल Subhash Chandra Bose is the correct answer, ठीक है। Subhash Chandra Bose is the correct answer. Who among the following best known for defending the three Indian National Army soldiers accused the treason during the Second World War? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Subhash Chandra Bose is the correct answer. बहुत बढ़िया पढ़ाते हो मैम, इट्स अलोन, बी से बहुत बढ़िया पढ़ाते हो मैम। अच्छा जी ठीक है, चलिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 12, after the Hindustan Republic Association was renamed as the, देखो यहाँ पर आप देखोगे कि ये हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का नाम चेंज करके बदल दिया गया इसको हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन, और सेंट्रल कमेटी वाज फॉर्म्ड, ठीक है, तो ये कमेटी बना दी गई थी। Who among the following was from Bihar, ठीक है, तो बिहार से बताना है आपको इट्स सेंट्रल कमेटी, राइट। तो सुखदेव, कुंदन लाल, पी एन घोष या फिर शिव शर्मा, क्या हो जाएगा आंसर इसका? सुभाष गिव मी, हाँ तो सुभाष चंद्र बोस ने यही बोला था ना, उनका नारा यही था ना कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा ट्वेल्व का? मैम मेरा नाम भी ले लो, एम एम मोहम्मद जिशान, ठीक है ठीक है, बताइए। सुखदेव, बिहार से थे सुखदेव। ट्वेल्थ का B. Good evening Pushpendra Singh ji. Ma'am economic की क्लास होगी ना आज? बिल्कुल होगी, सात बजे होगी बच्चे, आई गेस ए, ठीक है। ट्वेल्व का आंसर, ट्वेल्व का आंसर हो जाएगा बच्चे पी एन घोष, ठीक है, P N Ghosh is the correct answer, ठीक है। Who was the only viceroy of India to be murdered, ठीक है, तो वो कौन सा इंडिया का अकेला सिंगल एक वॉइसराय था जिसका मर्डर किया गया, ठीक है, क्या बोला गया, जिसका मर्डर किया गया, murder in the office by Pathan convict to the in the Andamans in 1872, ठीक है। तो उस वॉइसराय का नाम बताइए, बताना है जिनका 1872 में उनके ऑफिस में मर्डर कर दिया गया था, तो किसने किया था ये बताना है, ठीक है। तो who was the only viceroy, मतलब उस वॉइसराय का नाम बताना है, ठीक है। Ma'am daily I missed your class, kindly tell your daily session timings once please. अभी तो बताया बच्चे, 1:30 होती है हिस्ट्री की, ठीक है, 1:30 होती है हिस्ट्री की, और 3:30 होती है पॉलिटी की, ठीक है, और 5:30 होगी हमारी जीके की, जिसमें पोल साइंस और हिस्ट्री दोनों होगी, ठीक है। चलिए, क्या लॉर्ड जिशान, लॉर्ड के आगे भी कुछ लगाना है ना? बिल्कुल बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो लॉर्ड मेयो एक वो ऐसे ऑफिसर थे, ब्रिटिश ऑफिसर थे ना, वॉइसराय थे, जिनका मर्डर किया गया था, ठीक है। तो लॉर्ड मेयो। नेक्स्ट करेंगे, who was the viceroy of India during the Quit India movement. इतना इजी क्वेश्चन, ये तो बहुत इजी लड्डू सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा। सी।
Lord Irwin. Question number 14 बिल्कुल सही, लॉर्ड इरविन। नहीं, गलत गलत गलत, लॉर्ड लिन लिंगिथो। मेयो, मेयो तो पीछे पीछे वाले का आंसर था बच्चे, ये बताओ। वॉवेल नहीं, आंसर क्या हो जाएगा? सी, लॉर्ड इरविन। ये क्या कह रहा है? क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में, 1942 में, तो क्विट इंडिया मूवमेंट कब स्टार्ट किया गया था? सी, ए, हाँ तो क्या हो जाएगा? Linlithgow is the correct answer. Wavell नहीं होगा, ए आंसर होगा बच्चे इसका, लिंक्टन सी होगा। नहीं बच्चे सी नहीं होगा, मेरे को ए लगा था पहले, हाँ पहले लगा था ना, तो पहले एकदम से स्टक किया तो पहले उसी को लगा दिया करो आंसर। आज इस टाइम क्लास क्यों हो रही है? जीके आज से स्टार्ट हुआ है बच्चे, जीके के जीके के क्वेश्चंस, ठीक है, आज ही से स्टार्ट हुए हैं। सी होगा मैम, ए होगा, हाँ तो ए ही तो लगाया है। चलिए, when did Kheda Satyagraha took place? Kheda Satyagraha, Kheda कहाँ पर है? गुजरात में, ठीक है, खेड़ा कहाँ पर है? गुजरात में। तो यहाँ पर गुजरात में गांधी जी ने खेड़ा मूवमेंट, खेड़ा सत्याग्रह मूवमेंट स्टार्ट किया था, कब किया था वो बताना है आपको। चलिए, गुड इवनिंग पूजा, कोई बात नहीं, आगे चलो, उसको छोड़ दो, एक के एक को बांध के मत रखा करो, उसी के पीछे मत रहा करो। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ो, जो हो गया लेट इट बी, आगे चलो। सी, खेड़ा सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह, हाँ कल आपकी मैराथन होगी। अब मेरी बात सुनो, इस 1916 में क्या हुआ था? 1916 में गांधी जी ने इंडिया में अपना पहला मूवमेंट लॉन्च किया था, सत्याग्रह मूवमेंट, और उसको कहा जाता है चंपारण मूवमेंट, चंपारण मूवमेंट, ठीक है। और चंपारण कहाँ पर है बच्चे? चंपारण कहाँ पर है? बिहार में। तो गांधी जी ने वर्कर्स की, जो इंडिगो प्लांटर्स थे, उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए चंपारण सत्याग्रह, चंपारण में सत्याग्रह मूवमेंट चलाते हैं, और ये जो मूवमेंट था ये हुआ था 1916 में। अब मेरी बात सुनो, इस 1960 को ओल्ड एनसीईआरटी में, पुरानी वाली एनसीईआरटी में इसको 1916 दिया हुआ है, लेकिन जो एनसीईआरटी का नया वर्जन आया है उसमें इसको 1917 बताया गया है। तो आपको करना है नई के हिसाब से, ठीक है, न्यू के हिसाब से करना है। तो अगर तो आता है गांधी जी का फर्स्ट सत्याग्रह मूवमेंट कहाँ से स्टार्ट हुआ, तो चंपारण बिहार से हुआ था। कब हुआ था? 1960 में। तो अब आपको ये 1916 आता है और 17 नहीं आता है तो, तो आप 16 पर क्लिक करोगे।
तो अगर 16 70 आ जाता है, मैं सिचुएशन बता रही हूँ, 16 और 17 आ जाता है तो 70 पे क्लिक करोगे, 17 पर, ठीक है। और अगर 17 आता है, 16 आता ही नहीं है तो 17 क्लिक करोगे। अल्टीमेटली आपको क्या करना है, 17 पर ही क्लिक करना है, यही आपके एनसीईआरटी में अब दिया हुआ है। अब मेरी बात सुनो, जो खेड़ा मूवमेंट था बच्चे, वो खेड़ा मूवमेंट 1918 में, खेड़ा मूवमेंट और आपका अहमदाबाद मूवमेंट, ये दोनों ही एक ही सेम ईयर में हुए थे। ये था आपका खेड़ा मूवमेंट जो कि किस पर था, पीजेंट्स पर जो रेवेन्यू टैक्स लगाया हुआ था, किस पर, पीजेंट्स पर, फार्मर पर जो रेवेन्यू टैक्स लगाया हुआ था वो बहुत ज़्यादा हाई किया हुआ था, लोग उसको, फार्मर्स उसको पे नहीं कर पा रहे थे। इस सिचुएशन में उन्होंने गांधी जी से अपील की और इसी वजह से गांधी जी ने खेड़ा जो कि गुजरात में है वहां पर सत्याग्रह मूवमेंट चलाया 1918 में। अगर बात आती है तो ये भी खेड़ा भी जो है ये 1918 में हुआ था, 1918 में, और अहमदाबाद मूवमेंट में। तो 1918 में दो मूवमेंट हुए थे, कौन कौन से, खेड़ा मूवमेंट और दूसरा कौन सा था, अहमदाबाद मूवमेंट, राइट। क्लियर? अब क्लियर हो गया ना? मैं CUET क्रैक कर लूंगा, बिल्कुल कर लोगे बच्चे, क्यों नहीं कर पाओगे, बिल्कुल कर लोगे। समझ में आ गया? अब ये जल्दी से मुझे थम्स अप शो करो सारे, समझ में आ गया? Is that clear? Show me your thumbs up. If you have understood then show me your thumbs up. जल्दी जल्दी से। चलो आगे चलते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। You are genius ma'am, it's alone, okay thank you, it's alone जी, ठीक है। जीनियस तो नहीं है बट थोड़ा सा जान लेते हैं, ठीक है। चलिए, और 1915 तो पता ही है, 1915 में गांधी जी इंडिया वापस आए थे, तो इसी इसी नाइनटीन फिफ्टीन, नाइन्थ जनवरी 1915 को ही क्या मनाया जाता है, 1915 को गांधी जी नाइन्थ जनवरी इंडिया वापस आए थे और इस नाइन्थ जैन को ही इंडिया में प्रवासी दिवस के रूप में इसको मनाया जाता है, ठीक है, प्रवासी दिवस के रूप में इसको मनाया जाता है। एक और जीके का क्वेश्चन, प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? प्रवासी दिवस 9 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है, clear. With the reference to the period of the extremist, ठीक है, एक्सट्रीमिस्ट कौन होते हैं? With the reference to the period of extremist, यानी कि क्विक रिजल्ट चाहिए, वो रेडिकल वाला सिस्टम चल रहा था इधर, तो extremist nationalist movement in India with its spirit spirit of the Swadeshi, which one of the following statement is not correct. तो आपको एक्सट्रीमिस्ट से यानी कि जो उग्रवादी नेता थे उसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचकर बताना इसमें कि इसका आंसर क्या होगा। तो एक्सट्रीमिस्ट का मतलब होता है उग्रवादी, ठीक है, जो गर्म पंथ के नेता थे, ठीक है, जो गर्म पंथी थे, राइट। और मॉडरेट uh, होते हैं नरमपंथी, एक्सट्रीमिस्ट होते हैं जो क्विक रिजल्ट चाहते हैं, जो जो लाठी डंडे चलाकर रिजल्ट पाना चाहते हैं, ठीक है, कि अभी के अभी हमें तुरंत आज़ादी लेनी है, इसके लिए चाहे हम हमें अपनी लाइफ का सेक्रीफाइस क्यों ना करना पड़े, लेकिन हमें क्विक रिजल्ट चाहिए। दूसरी तरफ मॉडरेट थे, नरमपंथी थे, वो रिक्वेस्ट के थ्रू, हड़ताल के थ्रू, भूख हड़ताल कर ली और जगह जगह स्ट्राइक कर दी, तो वो इस तरह से वो अपील कर रहे थे, मतलब इस तरह से वो अपना आंदोलन चला रहे थे। तो आपको बताना है with reference of the period of the extremist nationalist movement in India with the spirit of the Swadeshi. तो स्वदेशी मूवमेंट जो चलाया गया था बच्चे, उसके रिगार्डिंग बताना है कि आपको correct answer Swadeshi. Which one of the following is the statement is not correct, ठीक है। अब स्टेटमेंट पढ़ेंगे हम। स्टेटमेंट क्या है? Liaquat Hussain led the Muslim peasants of the Barisal in their in their agitations. Next आता है लियाकत अली ने मुस्लिम पीजेंट को लीड किया, ठीक है, 1989 में, ठीक है, अठारह सौ नवासी ईस्वी में scheme of the national education was formulated by the Satish Satish Chandra Mukherjee. तो 1989 में एक स्कीम चला गई चलाई गई नेशनल एजुकेशन की, ठीक है, और इसको फॉर्मुलेट किया गया किसके द्वारा? सतीश मुखर्जी, सतीश चंद्र मुखर्जी के द्वारा। नेक्स्ट है आपका the Bengal National College was founded in 1906 with the Aurobindo as the principal. तो बंगाल में एक नेशनल कॉलेज ओपन किया गया, कब किया गया? 1906 ईस्वी में, जिनके प्रिंसिपल थे कौन? अरविंदनाथ टैगोर, ठीक है। और तेग प्रे, ठीक है, Tegh Pre preaches the cult of the Atmashakti, the main plank plank of which was social as economic generation regeneration of the village. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मैम इकोनॉमिक की क्लास होगी ना? हाँ होगी बच्चे, जल्दी करो, जल्दी जल्दी। सिक्सटीन का आंसर क्या हो जाएगा? सिक्सटीन का आंसर बिल्कुल सही, ठीक है। तो सिक्सटीन का इनकरेक्ट ढूंढना था, तो इनकरेक्ट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, इनकरेक्ट आंसर हो जाएगा A. In which one of the following were recommendation the Sardar नहीं सैडलर कमीशन। सैडलर कमीशन के बारे में तो सुना होगा ना बच्चे आपने, तो ये क्या था ये बताना है आपको। कॉमन मैन, हाँ बच्चे कॉमन मैन। देखो creation of the boards of the secondary education in the provinces, ठीक है, उन्होंने सेकेंडरी एजुकेशन पर जोर दिया। Making education of the making education a provisional subject, तो इसको एक प्रोविजनल सब्जेक्ट बना दिया गया, मतलब इसको एक विषय बना दिया गया कि इसमें पढ़ाई के तौर पर, मैम पानी पी लीजिए, अच्छा जी ठीक है, तो इसमें एजुकेशन को एज अ सब्जेक्ट स्कूलों में लागू किया जाना चाहिए, उसके रिगार्डिंग एक कमेटी बनाई गई, education committee. Separation of the secondary education from the university education, establishment of the university grant commission. तो आपको सैडलर कमीशन के अकॉर्डिंग करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, सैडलर कमीशन के अकॉर्डिंग बताइए क्या हो जाएगा आंसर।
डी 17 का 1 और 3 इज करेक्ट, क्रिएशन ऑफ, बिल्कुल सही। तो क्या आंसर हो जाएगा? 1 और 3 इज द करेक्ट आंसर, ठीक है, बिल्कुल सही, ठीक है, 1 और 3 इज द करेक्ट आंसर। चलिए, in many ways the permanent settlement of the Lord Cornwallis, ठीक है, ये क्वेश्चन तो आपके बुक में से ही है, एनसीईआरटी से ही। तो in many ways the permanent settlement of Lord Cornwallis was the helpful helpful for the East India Company, which among the following were या वॉज सच मेरिट्स। तो क्या हो जाएगा आंसर? आंसर क्या हो जाएगा इसका आंसर बताएंगे। The collection of the revenue became the certain regular in for the company. Next आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? The India flexible to of sale of और the sunset law, the it enhance the company revenue sustain sustainly substantially, select the correct option of these codes given below. तो इनमें से आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। 1 और 3, 1 और 4, बच्चे 1 और 3 इसका करेक्ट आंसर होगा। 1 और 3, सी 1 और 3 नहीं, मैंने पीछे वाले का 1 3 बताया। देखो ये क्या कह रहा है, द कलेक्शन ऑफ। अब आपको ये तो पता है ना कि इन्होंने कब किया था परमानेंट परमानेंट सेटलमेंट जो है वो 1973 में किसने, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लागू किया था। कहाँ पर लागू किया था बच्चे? ये था बंगाल में, ठीक है, तो बंगाल में लागू किया था। इसके अकॉर्डिंग उनके पास एक फिक्स अमाउंट या फिक्स रेवेन्यू टैक्स उनका आता रहेगा। तो क्या कह रहा है, the collection of the revenue became the certain of the regular for the company, ये स्टेटमेंट ठीक है, ठीक है। इट हैड फ्लेक्सिबिलिटी, तो ये क्या कह रहा है कि इसमें उनको एक तरह की वो क्या बोलते हैं कि अप्स एंड डाउन हो गए थे कि आपको इतना नहीं देना, चलो इतने में मान जाओ, ठीक है। तो उनको क्या इस तरह का सिस्टम लगाया गया था कि मान लीजिए 50% उन्होंने रेवेन्यू टैक्स लगाया है, 35 लगाया, 25 लगाया है, कि इतने परसेंट में से इतना रेशो उनका होगा। तो अगर किसी फार्मर के पास किसी साल में आ, क्रॉप अच्छी नहीं हुई है, उसका एग्रीकल्चर प्रोडक्शन कम हुआ है, तो क्या उसको वो रिबेट दे देती थी, उसको डिस्काउंट दे देती कि तुम ठीक है, तुम्हारे पास इतने ज़्यादा अनाज नहीं उगा पाए हो, अनाज नहीं आपका वो हुआ है, रिजल्ट निकला है, तो आप इसमें कम दे दीजिए। तो इसका आंसर क्या होगा? थोड़ा सा क्वेश्चन को समझने की कोशिश किया करो। It enhance the company revenue sustainability, और ये क्या हो जाएगा, तो इट इसी तरह से कंपनी का जो रेवेन्यू कलेक्शन होगा वो परमानेंटली और टाइमली आता रहेगा। मैम जनरल टेस्ट इंपॉर्टेंट है ह्यूमैनिटीज़ वालों के लिए। बच्चे ये डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी बाय यूनिवर्सिटी।
बताइए क्या हो जाएगा आंसर? नो मैम, 18 का आंसर, 18 का आंसर 1 और 3 इज द करेक्ट आंसर। ठीक है, तो बिल्कुल सही है कि ये फ्लेक्सिबल नहीं थे बच्चे, ये फ्लेक्सिबल नहीं था वो, ठीक है, कि तुम इतना कम दे दो वो इतना ज़्यादा देगा, सबके लिए इक्वल था ये। ठीक है ma'am, is for general test. हाँ बच्चे, ये ऊपर लिखा हुआ है जीके। Who among the following was the President of India, Indian National Congress during the vital negotiation with the both the Cripps Mission and Cabinet Mission? इस टाइम इंडिया के प्राइम मिनिस्टर कौन थे बताइए? 18 का सी। हाँ बच्चे, नेक्स्ट नेक्स्ट बताओ, नेक्स्ट बताओ, नेक्स्ट क्या हो जाएगा? Who among the following was the President of India, Indian National Congress during the vital negotiation with the both and the Cripps Mission and Cabinet Mission? President पूछा है, प्रेसिडेंट पूछा, जल्दी जल्दी से आंसर दो, आप तो अब ढीले पड़ गए हो सारे के सारे, क्योंकि जीटी में दिमाग लगाना पड़ रहा है। जीटी के आंसर आपको आते नहीं है, जीके के आंसर कि कहाँ पर क्या आंसर होगा। एटलीस्ट ट्राई तो कर सकते हो ना, ट्राई तो कर सकते हो, क्या होगा, गलत होगा तो एक दिन ठीक भी होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको कोई पनिशमेंट थोड़ी ना दी जा रही है कि गलत करोगे तो मैम पनिशमेंट देगी आपको, नहीं ना। 9 का ए, अच्छा ये प्राइम मिनिस्टर थे, मैंने तो नहीं सुना ये कभी प्राइम मिनिस्टर भी थे। हाँ इसमें प्रेसिडेंट पूछा है, तभी तो मैं कह रही हूँ क्वेश्चन को, स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ा करो। डी बिल्कुल सही, इसका आंसर करेक्ट आंसर होगा अब्दुल कलाम आज़ाद। ठीक है, अबुल कलाम आज़ाद। तो बच्चे ये अबुल कलाम आज़ाद वो इंडिया के एजुकेशन मिनिस्टर भी थे। ठीक है, D is the correct answer. Which one of the following is or are correct statement about the Mahadev Mahadev Govind Ranade? आपको इनके अकॉर्डिंग बताना है कि इन्होंने इनके रिगार्डिंग या इनके बारे में इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही इनके ऊपर बैठती है। ठीक है, सही स्टेटमेंट है इनके पॉइंट ऑफ व्यू से। ट्वेंटी का आंसर दो, ट्वेंटी का। He was the first thinker who gave the idea of the welfare state in India. वो ऐसे पहले थिंकर uh, थे, सोचने वाले थे जिन्होंने कंसेप्ट दिया किसका, the idea of the welfare state, कि हमें कंट्री uh, के वेलफेयर के लिए, कल्याण के लिए काम करना चाहिए। ही फाउंडेड द पूर्ण स्वराज, पूर्ण सार्वजनिक सभा, उन्होंने पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना की थी। He founded the social conference movement, उन्होंने सोशल कॉन्फ्रेंस मूवमेंट को भी फाउंड किया था, इसकी भी स्थापना की थी। And he serve the as a जज ऑफ बॉम्बे हाई कोर्ट। तो आंसर क्या हो जाएगा? हिंदी में ही तो बता रही हूँ।
मैम मैंने सही दिया बहुमत से, बिल्कुल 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 सही बता, ये तो सुना ही नहीं मैम। अच्छा ठीक है, कुछ क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो आपने सुने भी नहीं होंगे कभी, और ये क्वेश्चन आपके जीके जीएस के हिसाब से इम्पॉर्टेंट हैं। डोमेन है क्या? डोमेन होता है एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट जिसमें आप जो सब्जेक्ट आपको इंटरेस्टिंग लगता है और उसमें आप अपना करियर बनाने जा रहे हैं और वही वही आपको चूज़ करना है, ठीक है। तो जो भी आपके आर्ट्स के सब्जेक्ट रहे होंगे आपके ट्वेल्थ में, उसमें से आपको स्पेसिफिक सब्जेक्ट एक जो लगता है कि आपको इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट है और इसी में आगे अपना करियर बनाना है, उसको कहा जाता है सब्जेक्ट डोमेन। ये जीके के क्वेश्चन है क्या? ऊपर लिखा तो है बच्चे, जीके के क्वेश्चन है। सी वन टू थ्री बिल्कुल सही है, ठीक है। तो one two three is the correct answer. Consider the following uh, differences between the moderate and the extremist in India in Indian National Congress. ठीक है, अब आपको ढूंढना है वीडियो डोमेन का है या political science का। ऊपर क्या लिखा है बच्चे, ऊपर क्या लिखा है? बस तीन चार क्वेश्चन हो रहे हैं। आंसर बताओ बच्चे, जल्दी जल्दी से आंसर बताओ, क्या हो जाएगा answer? Miss I need your motivation. अच्छा जी, चलो आंसर दो फटाफट से। हम्म, good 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 good, answer दो। मोटिवेशन चाहिए, ठीक है। सुनो, मुश्किलों से भागना आसान होता है, ठीक है, मुश्किलों से भागना आसान होता है, हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है, ठीक है, और जिन्होंने लड़कर हार मान ली है, लेकिन लड़ने वालों के लिए हर जीत कामयाबी की तरह होती है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आप लड़े, ठीक है, आप लड़े, आपने मेहनत की और फिर हार गए आप, ठीक है, तो गिव अप नहीं करना आपको, उसी हार के साथ आपको आगे बढ़ना है कि मुझे एक हार मिली है, अब मैं उस हार से जो कमी मेरी रह गई थी अब मैं उसे ऊंचा उठकर दिखाऊंगा। तो जहां कमी मेरा वीक एरिया रह गया था अब मैं उसको इंप्रूव करूंगा और एक दिन ऐसा आएगा जब पूरा जहान मेरे कदमों में होगा और मैं सबसे ऊपर रहूंगा। ठीक है, वाह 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 वाह, ठीक है ठीक है, ओके ओके, ठीक है। अब आंसर दो जरा, चलिए चलिए चलिए, क्या हो जाएगा आंसर दो बच्चे, 21 का आंसर क्या हो जाएगा? While moderates believe the adopting constitutional method against the British rule. ठीक है, देखो मॉडरेट कौन होते हैं, नरमपंथी होते हैं, ठीक है, ये नरमपंथी थे, तो ये बिलीव करते थे, विश्वास करते थे in adopting the constitutional method against the British rule. तो ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट में ये क्या करते थे, कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड, कहने, कहने का मतलब देखो अगेंस्ट तो दोनों ही थे, नरमपंथी भी थे गरमपंथी भी थे, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट तो हो जाएगी सही आपकी। तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा, नेक्स्ट करना है आपको while Gopal Krishna Gokhale was moderate nationalist. Gopal Krishna Gokhale क्या थे, नरमपंथी के नेता थे, ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, मॉडरेट बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, तो Gopal Krishna Gokhale was moderate nationalist, Bal Gangadhar Tilak was extremist. बिल्कुल सही बात है। गोपाल कृष्ण गोखले क्या थे, आ, गालिब, हाँ, तो गोपाल कृष्ण गोखले कौन थे, न, ये मॉडरेट नेशनलिस्ट थे बच्चे, और बाल गंगाधर तिलक थे एक्सट्रीमिस्ट। तो who which one of the following statement is और आर कलेक्ट करेक्ट, क्या हो जाएगा, ए, ओनली वन। अच्छा ये गलत है क्या, ये गलत है क्या, नेक्स्ट वाली गलत है क्या, ठीक है, सेकंड का आंसर बच्चे बोल रहे हैं A, adopting the constitutional method against the British rule. बच्चे दोनों स्टेटमेंट सही है ये, both A and B is correct. Gandhi founded the Satyagraha Sabha to protest against the, किसके अगेंस्ट गांधी जी ने सत्याग्रह सभा को लॉन्च किया था, ठीक है, और इसके लिए प्रोटेस्ट भी किया था, इसका विरोध भी किया था, किसके अगेंस्ट, किसके अगेंस्ट, चलिए बच्चों जल्दी बताओ फटाफट से। नो मैम सी होगा, हाँ तो सी कर दिया ना, चलो बताओ। Rowlatt Act, Satyagraha Sabha to protest against the, बिल्कुल बिल्कुल सही। तो आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी सेकेंड का दो, ट्वेंटी सेकेंड का, ट्वेंटी सेकेंड का।
बी ट्वेंटी सेकेंड का सी, रोलेट एक्ट, बिल्कुल सही है। तो रोलेट एक्ट कब हुआ था? कब हुआ था रोलेट एक्ट? थर्टीन अप्रैल 1919 को, और इसी दिन बैसाखी सेलिब्रेट की जाती है थर्टीन अप्रैल को ही, ठीक है। तो जलियांवाला बाग में पूरी की पूरी मीटिंग बुलाई गई थी। उस मीटिंग में हमारे जो पॉलिटिकल लीडर थे वो स्पीच डिलीवर कर रहे थे। अचानक से जनरल डायर आ जाता है, अपनी पूरी पूरी पुलिस आर्मी को लेकर के फायरिंग स्टार्ट हो जाती है, बिना किसी को अलर्ट किए हज़ारों लोग उसमें मारे जाते हैं। और ये जो घटना थी इसको इंडियन हिस्ट्री में ब्लैक डे के रूप में जाना जाता है, मतलब ब्लैक डे के रूप में याद किया जाता है कि कितने निर्दोष लोगों की इसमें जान गई थी। तो गांधी जी ने रोलेट एक्ट को अपोज करने के लिए इसका पीसीएम की स्टूडेंट हूँ और पोस्ट साइंस ऑनर्स लेना चाहती हूँ, तो दे सकते हैं क्या? बिल्कुल दे सकते हैं, क्यों नहीं दे सकते बच्चे? हाँ, थर्टीन अप्रैल नाइनटीन नाइनटीन को। Consider the following newspaper journals with the famous personalities associated with them. Commonweal, Annie Besant, ठीक है, न्यू इंडिया, महात्मा गांधी, जनता जनता, doctor Baba Saheb Ambedkar, doctor B R Ambedkar. तो बताइए क्या आंसर हो जाएगा इसका? आंसर क्या हो जाएगा बच्चे? बताइए बताइए आंसर क्या हो जाएगा? आपको बताना है कि फेमस पर्सनालिटी एसोसिएटेड विद, कि किस पर्सनालिटी का संबंध किस अखबार से था। बताइए बताइए। हाँ, ब्लैक डे, ब्लैक डे के रूप में मनाते हैं, ठीक है ठीक है। चलिए बताइए, आगे बताइए, आगे बताइए क्या हो जाएगा आंसर? बताइए बताइए, दो क्वेश्चन और रह गए बच्चे। Good good good, very good very good very good. बताओ बताओ, बस हो गया हो गया, ठीक है। हाँ बताओ बच्चे जल्दी। ए ए ठीक है ठीक है, हाँ ठीक है, A is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट बताइए, बस एक क्वेश्चन और रह गया, बस एक क्वेश्चन और, फटाफट जल्दी जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे। Which one of the following statement in the context with Sir William Jones, Sir William Jones are correct. तो या तो एक स्टेटमेंट करेक्ट होगी या एक से ज्यादा भी करेक्ट स्टेटमेंट हो सकती है। He was the first person to launch the oriental studies and the research in India, बिल्कुल सही है, ये एट्थ की बुक में से क्वेश्चन है, मैं आपको बता दूं। नेक्स्ट है आपका he was the elected patron of the Asiatic Society in first meeting fifth January 1784। या फिर आपका आएगा as per him Sanskrit language is the more perfect, Greek more conspicuous than the Latin and the more exquisitely refined than either. क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, वन और थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा, सेकंड आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट पर बढ़ते हैं और this is the last question of the day. और who among the following is known to the to have launch the no rent camping right in the last leg of the nineteen century? Mahatma Gandhi, Bal Gangadhar Tilak, Sir Aurobindo या फिर लाला लाजपत राय। जल्दी बताएंगे, हिंदी मीडियम में बोलिए। अच्छा, हिंदी मीडियम में बोलें। Who among the following known to have launch, तो इनमें से किसने ये नो रेंट कैंपिंग लॉन्च किया था नाइनटीन्थ उन्नीसवीं शताब्दी के लास्ट डिकेड में? D Lala Lajpat Rai, no rent camping. जल्दी बताओ बच्चे, जल्दी जल्दी से फटाफट। B Bal Gangadhar Tilak, A Mahatma Gandhi. No rent camping, Mahatma Gandhi is the correct answer. ठीक है, गुड। फटाफट से स्कोर बताओ जल्दी से अपना। ठीक है, हाँ जी, ठीक है, तो मिल देंगे फिर। ठीक है, कल होगी 1:30 पर मिलते हैं और कल की क्लास होगी आपकी 1:30 हिस्ट्री, नेक्स्ट होगी 3:30 आपकी political science और 5:30 होगी आपकी जीके की जीके क्लासेस। ठीक है, तो उम्मीद करती हूँ सेशन आपको पसंद आएगा। हाँ, थोड़ा सा मुश्किल लग गया, मुश्किल लगा ज़रूर आपको जीके का सेशन, और देखो तैयारी तो आपको करनी पड़ेगी। जिन जिन बच्चों का जीके टेस्ट देना है वहाँ पर उनको तैयारी तो करनी पड़ेगी, थोड़ी सी यहाँ पर दिमाग की बत्ती आपको जलानी पड़ेगी। और इसी के साथ हम आज का सेशन ओवर करते हैं। Thank you so much, bye bye.